Hello and welcome to History Through Question.
Today's topic is rural expansion और ये जो रूरल एक्सपेंशन की हम बात करेंगे, हम बात करेंगे South India में। सो, इस सिंपल तरीके से अगर हम देखें तो जो Villages हैं South India में ड्यूरिंग the ancient period उनको थ्री कैटेगरीज में कैटेगराइज किया है। फर्स्ट is the उर। अब ये जो उर विलेज है ये यूजुअल टाइप ऑफ विलेज होता है, मीन्स जो जनरली फाउंड होता है। कौन इसको इनहेबिटेट करता है? ये मोस्टली यहाँ पे पीजेंट इसको इनहेबिटेट करते हैं। जो पीजेंट कास्ट और जो कम्युनिटी मेंबर्स होते हैं पीजेंट्स के, वहाँ पे ये इनको इनहेबिटेट करते हैं। यहाँ पे किसी की ओनरशिप नहीं तो ये कॉमन होता है। साथ ही साथ कॉमन होने के साथ ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है एज अ विलेज हेडमैन की कि जो भी विलेज हेडमैन है कि वो क्या करेगा, वो वहाँ से कलेक्ट करेगा और पे करेगा टैक्सेस ऑन their behalf. तो टैक्स कलेक्शन और जो पेमेंट है यहाँ पे विलेज हेडमैन की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है। ये Villages जो थे एंशिएंट टाइम में South India में सदर्न तमिलनाडु में इसको मिलते हैं ये। Next is Sabha type of villages. South India में अगर हम ये जो Villages हैं ये बेसिकली कंसिस्ट करते थे ब्रह्मादया और साथ ही साथ अग्रहारा लैंड। ये दोनों लैंड जो अगर हम देखें एक तरीके से लैंड ग्रांट दिए जाते थे ब्राह्मण्स को, और जो ब्राह्मण्स हैं वो एंजॉय करते थे इनकी ओनरशिप। तो ओनर्स यहाँ पे हो जाएंगे ब्राह्मण्स। साथ ही साथ यहाँ पे एक और स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक है यहाँ पे कि जो ब्राह्मण्स हैं ये इंडिविजुअल ओनरशिप इस एरिया पे क्लेम करते थे, साथ ही साथ बेसिकली ये टैक्स भी एग्जेम्प्ट होते थे। ओके, लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो एक्टिविटीज़ होंगी, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ हैं, वो वहाँ के जो कलेक्टिवली जो लोग थे वहाँ के मिलके यहाँ पे करते थे। So in that way this is the Sabha type of villages. Last but not the least अगर हम बात करें Nagaram, as a name suggest यहाँ पे नगर की बात करी गई है और ये विद रेफरेंस टू दी अगर हम इकोनॉमी के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो ये वो Villages हैं जहाँ पे dominated by combinations of traders, यहाँ पे ट्रेडर्स भी होंगे और उनकी कम्युनिटी भी ज़्यादा होगी और मर्चेंट्स भी होंगे और यहाँ से वो ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करते थे। So these are the three type of villages. First.